हम आपको दिखाएंगे सबसे उम्दा रिव्यू उन गारियों और मोडोसाइकल्स के जो आप देखना चाहते हैं और बताएंगे आटो जगत की सबसे एहम खबरें साथ में कुछ राज और कुछ चटपटी बाते और ये सब लेकर आएगी पूरी कारेंड राइक टीम जिसका मतलब हर रिव्यू, हर खबर, हर कंपैरिजन, हर जानकारी होगी बिल्कुल भरोसे मन्त, बिल्कुल सटीक और मज़धार भी नमस्कार, मैं हूँ सधार पिनाएक पार्टनकर, स्वागत है आपका रफ्तार रीबूटिट पर यहां मेरे साथ कारण बाइक टीम के कुछ सदस्य जरूर मौजूद है लेकिन कुछ हट के हमारी के वक्त ऐसा करना जरूरी है सबसे पहले प्रोग्राम पे आपके लिए नई युन्दे वर्ना एक बहुत ही लोग प्रियकार जो की अब अपने फेसलिफ्ट अफ़दार में बाजार में उतरी है और इसके साथ-साथ एक नया एंजिन भी है युन्दे वर्ना कॉम्पक्ट सडैन काफी लोग प्रियकार है और अब अपने मिड साइकल फेसलिफ्ट के साथ बाजार में वापस आ गई है अगस 2017 में एक काफी सफल लॉंच के बाद इस कॉम्पक्ट सडैन ने एक धमाके के साथ वापसी की है और इसका टाइमिंग भी बहुत अच्छा है सबस्क्राइब काड़ी का जब फेसलिफ्ट होता है उसके लाइफस्पैन के मिड साइकल में तो आप देखेंगे कि इजाधा तर इजाफा बहुत कम होता है लेकिन वर्णा में मैंने देखा है कि इस बार बहुत ज़ाधा चेंजिस किये गए है और कुछ चेंजिस ऐसे हैं जो सिर्फ इस टर्बो मॉडल में ही आपको मिलेंगे लेकिन सबसे पहले टेलाइट ट्रीटमेंट जी हाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं यह थोड़ा सा ट्वीक किया गया है लेकिन उसका ओवर्राल जो शेप है वो जो वर्णा में था वैसा ही है लेकिन बंपर में कुछ तवदीलिया जरूर है और यह स्पोर्ट मॉडल है टर्बो और इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ नीचे एक ब्लाक फ्रीटमेंट पोटी सा दिया गया है ख्रोम के साथ और ट्विं टिप एग्सॉस्ट वो भी एक गाड़ी के स्पोर्टी एलिम उसी तरह से किया गया है लेकिन सामने बहुत जादा चेंजिस है फिर से मैं कहूंगा कि स्पोर्ट मॉडल में कुछ चेंजिस हैं जो अलग है और इसलिए इसमें आप देख सते हैं कि पूरा और ब्लाक ट्रीटमेंट है फ्रंट ग्रिल पे और इसका जो डिजाइन है वो ज ग्लॉसी ब्लाक ट्रीटमेंट के साथ हैं ओवराल का लुक काफी बदला है युदे वर्ना के पास अब एक अतिरिक्द एंजिन है सबसे बड़ा बदलाव अगर आप मुझ से पूछें आम तोर पर फेसलिफ्ट में नए पावर ट्रेन शामिल नहीं होते हैं लेकिन युद अधिकांश मॉडल में लगा रहा है और में लगाकर समझदारी दिखा रहा है वर्ना के टर्बो पेट्रोल एंजिन में पावर वेन्यू में लगे एंजिन जैसी है और वर्ना में केवल 7-speed DCT gearbox ही आया है तो आपको यहां 118 BHP और 172 NM का टॉर्क मिलता है मेरा मानना है आप को यही कॉंबिनेशन आने वाली I-20 पर भी दिया जाएगा अला कि यही एंजिन यूंदे ने वेन्यू पे भी उखलब किया है यहां वर्ना में एक जादा sporty करेक्टर के साथ ओवर के आ रहा है क्योंकि इसने जादा लंबे रेव्स हैं और आपको एंजिन की आवाज भी अ माईजी नहीं है यह इसका एक अच्छा sporty ग्रावली फील है जो कि मुझे लगता है काफी लोगों को पसंद भी आएगा और पैडल शिफ्ट के साथ साथ अगर आप गारी को अपने आप थोड़ा जादा कंट्रोल करें और gear changes को भी तो आप पाएंगे कि इसका overall जो drive attitude है जो आप पहले से कही जादा sporty है लेकिन गारी का जो steering है वो तुरानी बरना से तो खेर अभी भी बहुत ही जादा बहतर है लेकिन यह sport model में मुझे लगता है कि थोड़ा जादा stiffness steering में आना चाहिए था जो कि नहीं है मैं वर्णा में लगे एक लीटर GDI engine का स्वागत करता हूं और उमीद करता हूं कि आने वाले तिनों में इसके साथ manual variant की दिया जाएगा company की माने तो यह एक लीटर petrol आपको 19.2 km करती लीटर का average देगा इस कार की बड़ी बेहन Elantra का एक feature है जो कि अब वर्णा के top end version पे भी दिया गया है सोच लीजाए आपके हाथ में बहुत सारा सामान है गाड़ी की चाबी आपके pocket में है आपको सिर्फ काड़ी के तरफ आना है और खुद बखुद इसका trunk lid खुल जाएगा आप सामान रख सकते हैं आजराम से और काफी convenient feature है अब बात करते हैं कार के cabin की नहीं वर्ना के इंटीर्स में बहुत जादा चेंज़ नहीं है लेकिन जो sport model है उसमें सबसे जादा चेंज़ आपको नजर आएंगे क्योंकि पूरा treatment अब all black है बहुत sporty है seats पे भी आप देख सकते हैं red stitching और red accents दिये गए हैं यहां gear stick के नीचे भी वही लाल रंकी stitching है और लाल elements यहां पे AC vents में भी include किये गए हैं जो कि कहना होगा कि गाड़ी को एक बहुत sporty और edgy थोड़ा सा लुक ज़रूर लेते हैं instrument cluster है उसमें थोड़ी सी या तब्लीया है यह पूरी तरह से अब virtual है और जो touch screen system है जो पहले था वही है और connectivity options भी जैसे पहले available थे variant के हिसाब से available है और sport model वैसे भी SXO यानि की सबसे जो ऊपर का variant है उसी पे based है तो इसमें सारे features available है wireless phone charging जो आप दूसरे Hyundai models में भी देख चुके है इसमें अब टॉप model में दिया गया है और पीछे पिछले सीट या पिछले सीट के passengers के लिए एक USB charging point भी है और अंतमे कार के दाम Hyundai ने मार्च में अपनी website पर नए वर्णा की कीमतें डाली थी इसलिए हम इन्हें कुछ समय से जानते हैं नए petrol GDI का सिर्फ एक ही top end version है जिसकी कीमत 13,99,000 रुपे है तो क्या नई वर्णा जो पहले से ज्यादा features के साथ आई है आपको प्रभावित करती है हाँ मुझे गलत मत समझीए क्योंकि कार और अच्छी हो सकती है अगर आप लालची होना चाहते हैं लेकिन अधिकांच भाग के लिए कार कई बजटों में फिट होने के साथ साथ काफी आधूनिक connected और जरूरी है साथ ही बहुत सारे features टैंडर्ड है पिछले कई सालों से ऐसा बहुत कम ही होता है कि बात Hyundai वर्ना की हो और साथ में Honda City का नाम ना लिया जाए इस कार की बिल्कुल नई जनरेशन अब बजार में लाउंच होने को तयार है लेकिन उसके बारे में आपको हम बताएंगे शो में अगले हफते फिलहाल वक्ते एक ब्रेक का और ब्रेक के बाद देखेंगे नई Apache RR 310 PS6 रफ्तार रीबूट इट पर ब्रेक के बाद स्वागा थे आपका रफ्तार रीबूट इट के इस पहले एपिसोड में और अब बात करते हैं नई आपाचे RR 310 PS6 की तो टीवेस की सबसे महेंगे मोट साकेल है और इस नई मोट साकेल में टीवेस और नए बढ़िया फीचर्स भी डाल दिये हैं आईए इन पर एक नज़र डालते हैं पीवेस मोट कमपनी की सबसे बड़ी बाइक अपाचे RR 310 को अपडेट किया गया है यह अब नए भारत स्टेज 6 प्रदूशान नियमों को पूरा करती है लेकिन इसके अलावा भी मोट साकेल में काफी कुछ नया है अपडेट बाहरी भी हैं और तकनी की भी अब RR 310 को नई electronic throttle by wire तकनीक चार राइडिंग मोट और कई स्थर वाले ABS के अलावा नए मिशिलिन रोड 5 टायर भी मिलते हैं जो बड़िया पकड़ और handling का वादा करते हैं तो नई TVS Apache RR 310 BS6 में जो नहीं बदला है वो इसका डिजाइन और आकार वो पहले जैसा ही है लेकिन ये रंग नया है इस बाइक में तो पहले ये मोट साइकल फुल ब्लाक कलर में आती थी लेकिन अब इसे टाइटेनियम ब्लाक नाम दिया गया है तो आप देखेंगे तो पहले गया है उसके अलावा एक बहुत बड़ा चेंज इस बाइक के अक्सेलरेटर में है तो पहले ये केबल से चलता था अब ये लेक्ट्रोनिकली चलता है और इसमें चार मोड्स है और मोड्स के नाम है रेन, अर्बन, स्पोर्ट और ट्रैक और इसमें तीन EBS सेटिंग् करते हैं तो रेन मोड्स में सबसे ज़्यादा EBS आपके मदद करता है और ट्रैक मोड्स में सबसे कम अदद करता है क्योंकि बिलकुल आखिर में आपको ब्रेक दबाने होते हैं बीच में बच्चे जो दो मोड़ा है उसमें आप कम लीवर का इस्तेमाल करके भी जादा ब्र करेगा हैंडल के बाइं तरफ इस सिस्टम को चलाने के लिए नई तरह के बटन दिये गए हैं जिससे बाइक सवार अपने पसंद के राइड मोड को चुन सकते हैं साथ ही रेस कम्प्यूटर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं यह अफडेट शायद मामूली लग सकते हैं लेकिन यही हैं जो अपाचे आरार 310 के इस मॉडल को नया बनाते हैं तो यह तो हम जाते हैं कि बाइक में बीएस 6 एंजिनर का यह मतलब है कि यह पहले से जादा साफ है और कम प्रदूशन करता है लेकिन इसके जो फिगर्स है तो ताकत है वह पहले जैसी ही है तो मैक्सेम पावर 33 BHP और पीक टॉक 27 NM जो आपको इस एंजिन के साथ मिलेगा इसके लावा दो एहम चीजे सस्पेंशन और फ्रेम बिल्कुल पेले ऐसा है वहां कुछ नहीं बदला है हाँ एक चीजा जो बहुत जरूरी है और जो बदली है वो है इस बाइक के टायर जो स्पेशली इस कंपाउंड दिया गया है ताके टायर लंबे समय तक चल सके और साइट में सॉफ्ट कंपाउंड है ताकि आपको बेटर ग्रिप्स मिल सके सडकों पर स्पेशली जब वो गिली हो नई आरार थ्री टन पर थ्रोटल रिस्पॉंस बहतर है साथी एकसलेरेटर को इस्तेमाल करने में जटके भी कम लगते हैं बाइक की पिछली पीडी से जुड़े हुए वाइब्रेशन भी अपकम हुए हैं हाँ बहुत तिस रफतार पर सीट पर इनको थोड़ा बहुत मैसूस किया जा सकता है स्लिपर कलच के भी अपने फाइदे हैं ये पिछले पीड़े को जमीन से लग कर चलने में मदद करता है और गेर बदलने में भी कोई परिशानी नहीं होती लेकिन जो काफी बदल गया है वो ये के थोड़ा भारी होने के बावजूद नए टायरों ने अपाचे आरार 310 को चलाने में बहतर बनाया है भरोसा जादा है और पकड़ भी पाइक की राइड कॉलिटी काफी अच्छी है और सवारी अरा एमदायक है इसके अलावा जो इसका राइड पोजिशन है वो ही मुझे काफी काफी कमफरटेबल लगा मेरी लंबी हाइट के बावजूद तो इन चीजों से आपको खास शिकायत नहीं होगी टीवे सपाची इसको आप शहर में डेली उसके लिए इस्तिमाल कर सकते हैं या इसको हाइवे पे लेगी जा सकते हैं वहां भी आप इस पे खुश रहेंगे बीए सिक इंजन तो ही लेकिन साथ में फीचर्स ने इस पाइक काफी मॉडन बना दिया है और इनमें से कई ऐसे फीचर्स हैं जो नए मॉडल को मिले अपडेट्स ने बाइक को यकीनन बहतर बनाया है ना केवल रिफाइनमेंट और हैंडलिंग में बलके संपून मुड साइकल के रूप में यकीनन ये इस कीमत पर भी एक प्रीमियम बाइक लगती है Apache RR310 की तरह बाकी काफी सारी बाइक सब अपने BS6 अफ़तार में बाजार में उतरी हैं अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो हमें ट्विटर पे जरूर बताएं और याद रखी अगले हफते Honda City का जो नया जेनरेशन है उसका हम पूरा खुलासा आपके सामने लेकर आएंगे तो अगले हफते शो देखना ना भूलिएगा तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजे और आप अपने seatbelt या helmet ज़रूर पहने ज़रूर भाले हमें इजान वाले हमें